हेलो दोस्तों, आज मैं मशरूम पनीर मसाला रेसिपी बनाने जा रही हूँ। आप भी बनाइए और ये झटपट रेडी हो जाती है, बहुत टेस्टी लगती है। जो मशरूम खाने के शौकीन हैं उनको ये बहुत टेस्टी लगेगी। ये लगभग 250 ग्राम मशरूम है जो कि पैकेट में आए हैं और लगभग 200 ग्राम पनीर है। अच्छे से मशरूम को साफ़ कर लिया है और अब मैं इनको दो भागों में काट लूँगी। बस दो भागों में काटेंगे क्योंकि बहुत छोटे करने पर ये बहुत पकने के बाद बहुत छोटे हो जाते हैं, इसलिए इनको दो पार्ट्स में काट लिया। सेम टू सेम मैं पनीर को भी ऐसे ही कट कर लूँगी इस तरीके से क्यूब में। अब इनको एक बाउल में डालकर इसको मैरिनेट करेंगे बेसिक मसालों से, हल्दी, मिर्च, धनिया, नमक थोड़ा डाल के इसको मैंने ऐसे, दही नहीं डालना है, दही मैंने नहीं डाला है। फिर पनीर भी डाल दिया है और पनीर के ऊपर ये प्यूरेट करके एक मसाला रखा हुआ था वो मैंने ऐड कर दिया है। लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है इसको ऐड करना, आप बेसिक मसाले जो हैं आपके हल्दी, मिर्च, धनिया वही डालें। फिर इतनी सामग्री के लिए लगभग 200 ग्राम पनीर है और 250 ग्राम मशरूम है, तो उसके लिए मैंने ये दो मीडियम साइज़ के बड़े प्याज लिए हैं। इन्हें बहुत बारीक, क्योंकि पीसेंगे नहीं प्याज को, इसलिए बारीक चॉप करेंगे। बहुत छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने प्याज को ऐसे चॉप कर लिया है, ये देखिए। और बहुत छोटे साइज़ में टमाटर थे जो कि मैंने चार लिए हैं, इनको भी चॉप कर लिया है। हरी मिर्च थी नहीं इसलिए सूखी दो मिर्चें ली हैं जिनको बीच से मैंने स्लिट कर लिया है। अब लगभग दो चम्मच तेल डालेंगे और इसमें मैरिनेट किया हुआ पनीर और मशरूम दोनों डाल के इस स्टेज पर मैरिनेट जो करके रखे थे हमने पनीर और मशरूम, इनको यहाँ पे सौटे कर लेंगे। मतलब पहले से ही हम मसाले के साथ थोड़ा सा जो कोट किया था मसाला उससे पका लेंगे। अब क्योंकि नमक पड़ा हुआ था और मशरूम पानी छोड़ते हैं, इस तरीके से ये पानी छोड़ देगा। अब खुले में पानी को थोड़ा रिड्यूस होने देंगे। ये देखिए पानी बिल्कुल कम हो गया है, अब निकाल लेंगे। यहाँ पे नब्बे परसेंट ये सब्ज़ी पक के रेडी हो गई है। सेम कढ़ाई में, जिस कढ़ाई में हमने इसे सौटे किया था वहीं पे जीरा डाला थोड़ा सा, फिर दो मिर्चें जो स्लिट की थी वो डाली और चॉप किया हुआ प्याज यहाँ पे डाल दिया है। ये देखिए, बस ध्यान रखेंगे ज़्यादा तेल का ऑयल, तेल नहीं यूज़ करेंगे क्योंकि छिपके का मसाला, तो आप थोड़ा-थोड़ा लगभग पानी डाल के भून भूनेंगे। ये मैंने फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट बनाया था वो ऐड कर दिया है यहाँ पे। अब होगी भुनाई, खूब अच्छे से भूनेंगे इस मसाले को। ये देखिए चिपकने लग जाए अगर कढ़ाई में तो थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड कर लें आप। खूब अच्छे से पक गया है। अब डालेंगे जो चॉप किए हुए टमाटर थे चार, वो ऐड कर दीजिए। ये देखिए अब यहाँ पे थोड़ा पानी डालकर इनको भून लीजिए। अब बेसिक जितने भी मसाले हैं थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में डाल दीजिए। जैसे अब नमक डालिए, क्योंकि टमाटर डाला है, टमाटर को पकने के लिए नमक चाहिए। और थोड़ी सी ये मैंने हल्दी डाली है, थोड़ी मिर्ची डाली है और ये धनिया पाउडर डाला है। बस ये बेसिक मसाले डाल दिए। अब बस क्या है, इसको हम पकने देंगे, बहुत अच्छे से इसकी पक, इसको भूनेंगे, ठीक है। नीचे मसाला बिल्कुल चिपके नहीं तो ध्यान रखेंगे, थोड़ा पानी ऐड करते रहेंगे और टमाटर को गलने के लिए ढक देंगे। ये देखिए मसाला पूरी अच्छी तरीके से पक गया है। अब खुले में थोड़ा सा इस मसाले को भूनेंगे, बहुत अच्छे से भूनेंगे। मसाला भुनने की निशानी ये है, इसमें ये ना दस बारह काजू जो मैंने गर्म पानी में डिप कर दिए थे, इसको अब मैं साइड से पीस लूँगी। ये देखिए मैंने पेस्ट बना लिया काजू का। अब भुने हुए मसाले में ये काजू ऐड कर दीजिए। कुछ लोग मलाई ऐड करते हैं, लेकिन क्योंकि मुझे एक बहुत हेल्दी भी बनाना है ये सब्ज़ी को, इसलिए मैंने काजू ऐड किए हैं। आप इस वाले प्रोसेस को बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो काजू और मलाई कुछ भी मत डालिए। बस ये देखिए, अब इस स्टेज पे मैंने जो पनीर और मशरूम को भूना था वो डाल दिया और पानी थोड़ा सा जिसमें हमने काजू का पेस्ट बनाया था उसी जार में थोड़ा सा पानी लेकर पूरा इसमें थोड़ा सा डाल दिया। अब पानी यहाँ पे अपने हिसाब से डालिए, अगर आप चावल के साथ खा रहे हैं तो पानी इतना ठीक है, रहने दीजिए। अब क्योंकि मैं रोटी के साथ खाऊंगी तो मैंने थोड़ा सा इस पानी को रिड्यूस कर लिया है। अब पूरी सब्ज़ी बनके एक तरीके से रेडी हो चुकी है। ये देखिए बहुत टेस्टी बनी है सब्ज़ी। बस लगभग दो चार मिनट इसको पकने और दूंगी। ये देखिए आप सर्विंग बाउल में इसे सर्व कर लेंगे। आप इस सब्ज़ी को चाहें तो रोटी के साथ खाइए, चाहें तो आप पराठे के साथ खाइए, चाहें तो आप चावल के साथ खाइए। बहुत टेस्टी सब्ज़ी है। लास्ट में मैंने ये स्मिथ करके एक मसाला है, जॉन्स एंड स्मिथ का, वो डाल दिया है। आप ऊपर से चाहें तो थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर दीजिए, लेकिन क्योंकि मेरे पास गरम मसाला नहीं था, ये मसाला पड़ा हुआ था जॉन्स एंड स्मिथ का, ये है ही पनीर मसाला, इसलिए मैंने इसको ऐड कर दिया है। थोड़ी सी क्वांटिटी में ही ऐड किया है। ये देखिए पूरी सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। अब धनिया मेरे पास है नहीं, इसलिए मैंने धनिया डाला नहीं है। आप गार्निशिंग के लिए हरा धनिया इसके ऊपर डाल दीजिए। ये देखिए बनके रेडी है। एंजॉय करिए। कैसे लगी ये रेसिपी? बहुत टेस्टी है सब्ज़ी।